गुरुवार के दिन चुपचाप यहाँ रख दें, बस थोड़ी सी हल्दी, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। गुरुवार के दिन देवगुरु बृहस्पति का दिन है और इस दिन देवगुरु को मनाने के लिए तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको हल्दी के प्रयोग के बारे में बताने वाले हैं, जो आपके जीवन की हर परेशानी से आपको बाहर निकालेंगे, क्योंकि हल्दी का संबंध देवगुरु बृहस्पति जी से है। वैसे तो हल्दी के ढेर सारे प्रयोग होते हैं, लेकिन कुछ खास ऐसे प्रयोग होते हैं जिनको अगर आप गुरुवार के दिन करते हैं तो आपका गुरु भी बेहतर होता है और आपके जीवन में धन, मान, सम्मान, यश, संतान का सुख प्राप्त होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक विनती करते हैं कि वीडियो को लाइक करिएगा और पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। देखिए, देवगुरु बृहस्पति की जब आप पूजा करते हैं उसके पहले एक छोटा सा काम जरूर करिएगा, प्रयोग करिएगा। देखिए, सुबह सोकर उठने के बाद आप एक छोटा सा काम अगर करते हैं तो आपके जीवन के कष्ट दूर होते हैं। क्या करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो आपके घर के मुख्य दरवाजे पर गंगा जल या फिर प्लेन वाटर का छिड़काव करें। पानी को आप रात में ही रख लीजिएगा किसी भी दरवाजे के आसपास डाइनिंग एरिया में, और लोटा हो या फिर किसी भी पात्र में रख लें। और जब सुबह उठें तो चाहे कोई भी हो, यानी कि पुरुष हो या फिर महिला हो, स्त्री हो, हल्का सा छिड़काव कर दें घर के मुख्य दरवाजे पर, चौखट पर। यहाँ पर आपको दिन की शुरुआत करना है पानी डालकर गुरुवार के दिन, तो विशेष लाभ होगा। गुरुवार के दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए, ये तो आपको पता है। ऐसे में आप क्या करेंगे, आप झाड़ा आपको झाड़ू लगाने के बाद जब जल, यानी कि जब आप पोछा लगाएंगे तो जल से मिली हल्दी से छिड़काव करें, यानी पोछा ना लगाएं बल्कि हल्दी से छिड़काव करें। तो सबसे पहले आपको ये करना है। फिर आप नहा धोकर सबसे पहले भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करें और अगर जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित किया जाए तो आपका गुरु भी बेहतर होगा और जीवन की खुशियां भी आएंगी, मान सम्मान भी चारों दिशाओं से आपको मिलता चला जाएगा और बढ़ता चला जाएगा। वैसे तो गुरुवार के दिन हल्दी के ढेर सारे प्रयोग हैं, लेकिन सिंपल तरीके से अगर हम जानना चाहें तो आपके घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से हल्दी का एक स्वास्तिक बनाने का अभ्यास कर लें आप गुरुवार के दिन से, यानी कि हर गुरुवार को आप बनाइए। तो स्वास्तिक नहीं बना सकते तो कोई भी ओम का निशान, शुभ लाभ का निशान जरूर बनाइए। इससे घर में क्या होता है कि निगेटिव ऊर्जा समाप्त हो जाती है अगर रहती है, और अगर नहीं है तो बाहर से आती भी नहीं है। गुरुवार के दिन भगवान सिर्फ हरि की अकेले पूजा ना करें, जब भी करें तो माता लक्ष्मी जी की भी साथ में जरूर पूजा करें। भगवान श्री हरि के साथ माता लक्ष्मी की पूजा करने का विशेष फल मिलता है। और अगर आप एक बेलपत्र माता लक्ष्मी के चरणों पर अर्पित कर दें तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं हो सकती है। तो आपको गुरुवार के दिन पोछा नहीं लगाना है। सूर्यदेव को जब आप जल देंगे तो एक चुटकी हल्दी डालकर आपको सूर्यदेव को जल देना है।
और जब आप यानी कि जैसे बहुत से लड़के लड़कियाँ जिनके विवाह नहीं हो पा रहे हैं या रिश्ते आते हैं लेकिन पक्के नहीं हो पाते हैं, किसी न किसी वजह से टूट जाते हैं, उनका विवाह नहीं हो रहा है या विवाह में देरी हो रही है, तब क्या करेंगे? तब नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाएं तो शीघ्र विवाह के योग खुलते हैं। नियमित रूप से आप ये करें। अब चूँकि अगली बात एक चीज़ और, जीवन में धन की कमी अगर है, अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि जीवन में धन की कमी है, आप चाहते हैं कि पैसा खूब आए, ज़िंदगी मौज मस्ती से गुजरे, तब क्या करेंगे? तब आप एक सिंपल सा छोटा सा प्रयोग करिएगा। गुरुवार के दिन आप भगवान विष्णु जी के सामने आप यानी कि एक पात्र पे पिसी हुई हल्दी आप रख दें। पिसी हुई हल्दी रखने के बाद इस हल्दी को आप पीले कपड़े में बांध करके पोटली बना लें और फिर आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का स्मरण करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें और फिर ओम नमो महालक्ष्मी देवो नमो नमः इस मंत्र का जाप करने के बाद इस हल्दी को आप पोटली बंधी हुई आप अपनी तिजोरी पे रख दे, यानी कि अलमारी पे रख दे चुपचाप। पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे, खूब पैसा आएगा, यानी कि पैसे की आमदनी के स्रोत बढ़ते चले जाएंगे जीवन में। भगवान विष्णु जी के पास आप यानी कि थोड़ी सी हल्दी आप एक कटोरी पे आप रख दें और फिर उनके माथे पर उससे तिलक लगाएं और फिर आप इस हल्दी को आप डेली अपने माथे पर अगर तिलक लगाएं और तिलक लगाकर बाहर निकले तो मान सम्मान में वृद्धि, चारों दिशाओं में आपको ख्याति बढ़ती है, धन की प्राप्ति होती है। तो हल्दी के बहुत सारे ढेर सारे प्रयोग हैं। गुरुवार के दिन पीपल के वृक्ष में भी आप अगर जल अर्पित करते हैं थोड़ी सी हल्दी डाल के, ऐसा करने से तो आपके जीवन में लक्ष्मी जी कृपा अवश्य हमेशा बरसती है। कभी भी धन की कमी नहीं हो सकती है, धन की मुश्किलें परेशान नहीं कर सकती हैं। तो गुरुवार के दिन आप कर सकते हैं ये छोटे छोटे प्रयोग, लेकिन चूंकि आज हमने टॉपिक रखा है गुरुवार के दिन हल्दी का प्रयोग, हल्दी का प्रयोग बहुत कारगर होता है गुरुवार के दिन। गुरुवार के दिन हल्दी का दान करना चाहिए, दान करने से विशेष लाभ होता है। या फिर आप गुरुवार के दिन अगर आप अपने मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक बनाते हैं तो इससे भी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का असीम कृपा प्राप्त होती है। गुरुवार के दिन आप एक छोटा सा प्रयोग और करें। एक आम का पत्ता ले लें और उस आम के पत्ते में आप हल्दी से श्रीम लिखें, माता लक्ष्मी का बीज मंत्र श्रीम लिखें और फिर आप माता लक्ष्मी के सामने रखकर इसे तिजोरी में रख दें तो पैसा इतना है कि संभाल नहीं पाओगे। या फिर आप चाहें तो आप एक हल्दी का यानी कि हल्दी ले लें, थोड़ी सी इसमें आप जल डाल लें, गीला कर लें और एक आम के पत्ते ले लें और उस आम के पत्ते में ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखकर भगवान विष्णु जी के चरणों के पास रख दें। फिर इसे आप अलमारी पर रख दें तो पैसा इतना कि संभाल नहीं पाओगे, पैसे की आमदनी बढ़ जाएगी। तो हल्दी का ढेर सारा प्रयोग होता है। हल्दी के प्रयोग से आपके जीवन के कष्ट दूर होते हैं।
थोड़ी सी आप हल्दी ले लें और हल्दी को आप भगवान विष्णु जी के चरणों के पास रख दें और इस हल्दी को आप और एक दीपक भी जला लीजिएगा और और फिर इसे आप चाहें तो एक पोटली बना लें पीले कपड़े में और फिर आप उस दीपक से तीन बार उल्टे बार लें और फिर आप इस हल्दी को आप चुपचाप ले जाकर अपने धन के स्थान पर रख दें तो धन की कमी दूर हो जाएगी, धन की कमी कभी हो ही नहीं सकती। हल्दी के बहुत सारे ढेर सारे प्रयोग होते हैं। गुरुवार के दिन हल्दी का प्रयोग करने से आपके जीवन में गुरु ग्रह मजबूत होते हैं और मान सम्मान में वृद्धि होती है। गुरुवार के दिन हल्दी, थोड़ा सा जल में हल्दी डालकर पूरे घर में छिड़काव किया जाए तो घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और सदैव भगवान विष्णु माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। तो दोस्तों, हल्दी के छोटे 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 प्रयोग जरूर करें, कमेंट में ज़रूर लिखेगा और जय माँ लक्ष्मी, जय भगवान विष्णु। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।